गुड मॉनिंग स्टुडेंस आज हम अउ की मात्रा वाले शब्द पढ़ेंगे ठीके मैं पढ़ना शुरू करती हूँ ध्यान से अपनी अपनी किताब में सब देखो मौसा मौसी अउ की मात्रा वाले शब्द देखो पढ़ो और समझो यह चित्र किसका है कव वा सबने देखा है न क कमयों की मात्रा कव आ कव वा यह चित्र किसका है यह एक सबजी है न ल लमयों की मात्रा लव क में बड़ी की मात्रा की लव की यह एक खिलोना है यह भी सबने देखा है ख, ख में छोटी की मात्रा खी, ल, लमेव की मात्रा लव, न, लमेव की मात्रा ना, खिलव ना पढ़ो, चौका, मौका, नौका, पौधा, मौसी, डौडा, चौडा, हतौडा, तौलिया, पकोडी पढ़ो और सुनाओ, दोपहर का समय था, मौसा, मौसी, और गौडी आए, अपनी साथ खिलावने भी लाए सौरब, गौरब और गौरी ने मिलकर पकोडी, कचोडी बनाई, गरम गरम पकोडी, कचोडी, चौकी पर रख दी, सबने खूब मन से खाई अब हमने जो पाठ पढ़ा, इसको आप एक बार पुनह पढ़ो, अउकी मात्राओं को ध्यान से देखो और उन्हें समझो सही उच्चारण करो, मौसा, पौधा, लौकी, तौलिया, कचोडी अब हम बुक एक्सिसाइज करेंगे, यह सिर्फ हमको बुक में ही करना है मिलते जुलते शब्दों का मिलान करो चौकी लौकी, मौका चौका, डौडा चौडा ओ या अउ की मात्रा लगाकर शब्द पूरे करो खी, लमेउ की मात्र लव, ना खिलव, ना त, ओ की मात्रा टो, पी, टो, पी स, ममेउ की मात्रा मो, सा, समो, सा ह, तमेउ की मात्रा थौ, रा, थौ, डा क, चमेउ की मात्रा चौ, डी, कचौ, डी घ, गमेउ की मात्रा घो, डा, घो, डा अक्षरों को मिला कर लिखो द दम्यों की मात्र दो वडा दो वडा त तम्यों की मात्र तो लल में छोटी की मात्र ली या तो ली या प कम्यों की मात्र को डी पकोडी च चम्यों की मात्रा चो दह चो दह यह भी करें ओ की मात्रा वाले शब्दों को मिलाओ और रंग भरो अब इसमें क्या करना है स्रिफ ओ की मात्रा वाले शब्दों को मिलाना है देखो जैसे मैंने क्या किया है शोर फिर रोटी मोर गोटी इस तरह से आप लोग भी जोड़ोगे ओ की मात्रा वाले शब्दों ृसतरह आपको सभी ओ की मात्रा वाले शब्दों को जोडना है और जिससे यह बनेगा क्या बनाई यह एक हमारा कर बनेगा इसको मैं आपको रंग भरॉआ है नाम लिखकर बताओ आपने क्या बनाया क्या बना जोकर जमें ओकी मात्रा जो कर जोकर थैंक यू हरे कृष्णा है वनाइस डे